नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। आज है दोस्तों 2 NOVEMBER 2020 और 2 NOVEMBER 2020 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, बिहार के किस अस्पताल में कोरोना वायरस की वैक्सीन का पहला और दूसरा फेज का ट्रायल सफलतापूर्वक पूरा कर लिया गया है? तो कोरोना वैक्सीन का ट्रायल जो चल रहा था उसका पहला और दूसरा फेज सफलतापूर्वक पूरा किया गया है एम्स पटना के द्वारा। बी ऑप्शन सही हो गया। पटना एम्स में कोरोना वायरस के पहले और दूसरे चरण का ट्रायल सफल रहा और जल्द ही तीस, वैक्सीन के तीसरे चरण का ट्रायल भी किया जाएगा। वैक्सीन का तीसरा चरण पहले और दूसरे चरण के मुकाबले अधिक व्यापक होगा। पहले और दूसरे फेज में देश भर के 1125 लोगों पर ट्रायल किया गया है, जबकि तीसरे फेज में 25 से सत्ताईस हजार स्वस्थ लोगों पर ट्रायल किया जाएगा। पटना एम्स तीसरे फेज में लगभग 2 से ढाई हजार लोगों पर वैक्सीन का ट्रायल करेगा। तो चलिए एम्स के बारे में कुछ जान लेते हैं। तो All India Institute of Medical Science Patna यानी एम्स पटना, आधिकारिक तौर पे इसे Jayaprakash Narayan All India Institute of Medical Science कहा जाता है, जो कि पटना में, ये बिहार में स्थित एक मेडिकल कॉलेज और मेडिकल रिसर्च पब्लिक यूनिवर्सिटी है। और तात्कालिक उपराष्ट्रपति भैरव सिंह शेखावत ने 3 जनवरी 2004 को इसकी नींव रखी थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में किस राजनीतिक पार्टी के द्वारा बदलो बिहार नामक मोबाइल ऐप गेम लॉन्च किया गया है? तो बदलो बिहार नामक मोबाइल गेम लॉन्च किया गया है कांग्रेस के द्वारा। डी ऑप्शन इसका सही हो गया। कांग्रेस इस मोबाइल गेम के जरिए अपने विपक्षी दल के द्वारा किए गए घोटाले, कुशासन, भ्रष्टाचार, महिलाओं पर अत्याचार की तरफ जनता का ध्यान आकर्षित करेगा और इसी के लिए कांग्रेस ने लॉन्च किया है बदलो बिहार नामक गेम, मोबाइल गेम। अगला प्रश्न है, हाल ही में महिलाओं को सुरक्षा प्रदान करने के लिए मेरी सहेली दस्ता तैयार किया गया है, इसके लिए कौन सा हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है? तो दोस्तों मेरी सहेली जो दस्ता तैयार किया गया है इसके लिए 182 हेल्पलाइन नंबर जारी, जारी किया गया है, एक सौ बिरासी। ट्रेन में अकेले सफ़र के दौरान महिलाओं के साथ किसी भी तरह की घटना होती है या कोई आशंका है घटना की, तो फौरन आरपीएफ के हेल्पलाइन नंबर 182 पर फ़ोन किया जा सकता है। अगले स्टेशन पर शिकायतकर्ता की मदद करने और शिकायत सुनने के लिए आरपीएफ की मेरी सहेली दस्ता पहुंच जाएगी।
अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में बिहार के किस विश्वविद्यालय में स्टेम सेल, एस्ट्रोनॉमी और दर्शन शास्त्र पर शोध के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर का विद्यालय स्थापित किया जाएगा? तो ये विद्यालय स्थापित किया जाएगा आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय में, ठीक है, जो कि पटना में है। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय का स्थापना 2010 में किया गया था। इसकी स्थापना बिहार सरकार के द्वारा आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय अधिनियम 2008 के तहत किया गया है, ठीक है। और दोस्तों आजकल बिहार से CURRENT AFFAIRS बहुत ही कम आ रहा है, ठीक है, इसी कारण बिहार से CURRENT AFFAIRS 4, 3, 4, 5 ही कलेक्ट कर पाते हैं। और मैं तो वीडियो भी नहीं बनाता, दो दिन का एक साथ वीडियो बनाता, लेकिन आप लोग के रिक्वेस्ट पर पर डे वीडियो डाला डाल रहे हैं, ठीक है। और आप ही लोग के रिक्वेस्ट पर, पर प्रतिदिन वीडियो में ये आर्थिक सर्वेक्षण बिहार बजट का क्वेश्चन डाला जा रहा है। उसके बाद फिर आप लोग का कमेंट आया सर जनसंख्या से भी प्रश्न डालिए, तो फिर जनसंख्या से भी प्रश्न डाल रहे हैं, ठीक है, प्रतिदिन। तो वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है दोस्तों बिहार बजट से। तो बिहार बजट 2020-21 में कुल पूंजीगत व्यय कितना अनुमानित किया गया है? तो राज्य का जो पूंजीगत व्यय है यानी कैपिटल एक्सपेंडिचर जिसको इंग्लिश में बोला जाता है, तो पूंजीगत व्यय अनुमानित किया गया है सैंतालीस हजार दस दशमलव तीन जीरो करोड़। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। वित्तीय वर्ष 2019-20 में यह राशि दोस्तों, वित्तीय वर्ष 2019-20 से यह राशि सत्रह सौ उनचालीस दशमलव चौरानवे करोड़ रुपया अधिक है। पिछले वर्ष यह राशि पैंतालीस हजार दो सौ सत्तर दशमलव तीन छः करोड़ था, यानी पिछले वर्ष यानी 19-20 का जो था बजट था उसमें दोस्तों पूंजीगत व्यय जो था राज्य का वो पैंतालीस हजार दो सौ सत्तर दशमलव तीन छः करोड़ था, जो कि 20-21 में यह बढ़ के हो गया सैंतालीस हजार दस दशमलव तीन जीरो करोड़। अगला प्रश्न है दोस्तों ये आर्थिक सर्वेक्षण का है। तो वित्तीय वर्ष 18-19 में राज्य अधिशेष सकल राज्य घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत रहा है? तो वित्तीय वर्ष 2018-19 में राज्य अधिशेष सकल राज्य घरेलू उत्पाद यानी जीएसडीपी का जो था एक दशमलव तीन चार प्रतिशत रहा है। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। राज्य सरकार का, राज्य सरकार की लोक ऋण संबंधी कुल देनदारी जीएसडीपी का बत्तीस दशमलव तीन चार फीसदी के बराबर है, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों ये जनगणना से है, ठीक है। तो जनगणना में दो पार्ट आता है, एक साक्षरता होता है, एक जनगणना होता है। साक्षरता जनगणना का ही पार्ट है जो कि जनगणना के अंदर में ही आता है। क्वेश्चन दोनों से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो दोनों का एक साक्षरता से एक प्रश्न लिया जाता है और एक जनगणना से, ठीक है। तो ये दोस्तों जनगणना के अंतर्गत ये साक्षरता से प्रश्न लिया गया है। तो वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में संपूर्ण साक्षरता दर में महिला पुरुष विषमता सर्वाधिक किस जिले में है? तो वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में संपूर्ण साक्षरता दर में सबसे अधिक महिला पुरुष का विषमता जो देखा गया है यह सुपौल में देखा गया है। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और बहुत दिन से दोस्तों किसी जिला के बारे में नहीं बताया था, सुपौल जिला आज पकड़ाया है, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये रहा सुपौल जिला। अगर सुपौल जिला का सीमा का बात किया जाए तो यह मधुबनी से, सहरसा से, मधेपुरा से और अररिया से सटा हुआ है और अंतर्राष्ट्रीय सीमा से भी यह सटा हुआ है, क्योंकि देख रहे हैं ये जो क्षेत्र है नेपाल का है, तो सुपौल जिला का सीमा नेपाल से भी सटा हुआ है, तो एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है। तो एक नज़र डाल लेते हैं नेपाल से सटे हुए सभी जिला पे। तो बिहार का जो जिला सब है जो नेपाल से सटा हुआ है उसमें नाम आता है पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज, ठीक है। मतलब इस साइड का जितना भी जिला है सारा नेपाल से सटा हुआ है, ठीक है। और दोस्तों सुपौल जिला जो है दोस्तों ये कोसी प्रमंडल के अंतर्गत आता है। तो चलिए एक नज़र डालते हैं कोसी प्रमंडल पर, ठीक है। तो सबसे पहले देख लीजिए कोसी प्रमंडल के अंतर्गत कौन कौन सा जिला आता है। तो सहरसा, मधेपुरा और सुपौल आता है। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप, जो जिसमें दोस्तों ये सुपौल प्रमंडल जो है ये हो गया, ठीक है, सॉरी कोसी प्रमंडल, कोसी प्रमंडल के अंतर्गत आ गया सुपौल, मधेपुरा और सहरसा, ठीक है। तो ये एरिया जो है दोस्तों ये कोसी प्रमंडल का है, ठीक है। और दोस्तों सुपौल जिला का स्थापना जो हुआ है ये 14 मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे का हुआ है। साक्षरता दर यहाँ का संतावन दशमलव छः सात प्रतिशत है। अगर प्रमुख फसल का बात किया जाए सुपौल जिला का तो केला, गेहूं, धान, मक्का, मूंग और पटसन यहाँ का प्रमुख फसल है। प्रमुख नदी यहाँ का कोसी है। अब कोसी नदी का नाम है तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों यही तरीका होता है लिंक करके पढ़ने का, एक प्रश्न से लिंक करके दस प्रश्न पढ़िए, ठीक है। और बहुत ही जनरल कंपटीशन का यह दोस्तों यूनिवर्सल ये फॉर्मूला है, ठीक है। ये अगर जल्दी सक्सेस करना है जनरल कंपटीशन में तो लिंक करके पढ़ा कीजिए, ठीक है, बहुत जल्दी सक्सेस मिलेगा। तो चलिए कोसी प्रमंडल के बारे में जान लेते हैं। तो कोसी नदी नेपाल की राजधानी काठमांडू के उत्तर पूर्व में स्थित गोसाई थान से निकलती है। बिहार में सुपौल जिला में यह प्रवेश करती है और खगड़िया के पास गंगा से मिल जाती है। कोसी नदी को नेपाल में सप्तकोशी कहा जाता है क्योंकि यह नदी सात धाराओं से मिलकर बनी है। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है क्योंकि बाढ़ से सबसे ज़्यादा क्षति जो होता है बिहार में ये कोसी नदी से होता है। गंगा की उत्तरी सहायक नदियों में यह सबसे लंबी नदी है। कोसी नदी की कुल लंबाई 730 किलोमीटर है, जबकि बिहार में इसकी लंबाई 260 किलोमीटर है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है, वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले में सबसे कम जनसंख्या है? तो सबसे कम जनसंख्या वाला जिला जो है बिहार का वो है शेखपुरा, ठीक है, यही ऑप्शन इसका सही हो गया।
अब एक जिला से काम नहीं चलता है, ठीक है, क्योंकि अब सीधा प्रश्न आता नहीं है, क्वेश्चन देगा चार जिला का दे देगा, आप बोलेगा इसको सही तरीके से सजाइए। तो सबसे कम जनसंख्या वाला जो सिर्फ चार जिला है वह है शेखपुरा, शिवहर, अरवल और लखीसराय, ठीक है, ये चार जिला है, इसका जनसंख्या सबसे कम है। तो दोस्तों ये था इसका CURRENT AFFAIRS। चलते हैं रिवीजन की तरफ। तो कल के रिवीजन का पहला प्रश्न था, हाल ही में किस आईएएस अधिकारी ने बिहार विद्युत विनियामक आयोग के अध्यक्ष का पदभार संभाला है, लेकिन इसे असंवैधानिक कहा गया है? तो सही उत्तर हो गया शिशिर सिन्हा, सी ऑप्शन सही है। दूसरा प्रश्न था, बिहार के किस क्षेत्र में कोजागरा लोक पर्व मनाया गया है, जिसे हाल ही में कोजागरा पर्व किस क्षेत्र में मनाया जाता है? सिंपल सा क्वेश्चन था, ये मिथिलांचल में मनाया जाता है और हाल ही में इसे मनाया गया है, ठीक है। तो डी ऑप्शन सही हो गया, तो सही उत्तर हो गया सी और डी। आज का रिवीजन का प्रश्न है, हाल ही में बिहार के जनादेश को लेकर किस विश्वविद्यालय के द्वारा एक सर्वे शुरू किया गया है जो उस विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम स्टेट पॉलिटिक्स इन इंडिया का एक हिस्सा है? दूसरा प्रश्न है आज का, हाल ही में पब्लिक अफेयर सेंटर बेंगलुरु द्वारा पब्लिक अफेयर इंडेक्स 2020 जारी किया गया है, इसके अनुसार बिहार का स्थिति क्या है? तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप ऑडियो सुनकर रिवीजन करना चाहते हैं तो खबरी एप्लीकेशन पे HAMARA BIHAR चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पे प्रतिदिन आपको इस वीडियो का ऑडियो मिल जाएगा जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं। और खबरी एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।